बिहार में एक बार फिर सरकार नई, मुख्यमंत्री वही। अखिलेश यादव ने Nitish पर बोला करारा हमला, कहा Nitish Kumar ने तो बनाया विश्वासघात का कीर्तिमान। नौवीं बार Nitish Kumar ने ली बिहार के मुख्यमंत्री की शपथ। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने एनडीए में शामिल होने के बाद इंडिया गठबंधन को बड़ा झटका दिया है। इसी के साथ ही बिहार में राजद, कांग्रेस और लेफ्ट का गठबंधन भी टूट गया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने इसे विश्वासघात करार दिया है। उन्होंने कहा कि इसका जवाब जनता चुनाव में देगी। अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर टिप्पणी करते हुए कहा कि भाजपा अपने जीवन काल में इतनी कमजोर कभी नहीं हुई थी जितनी आज हो गई है। आज विश्वासघात का नया कीर्तिमान बना है। जनता इसका करारा जवाब देगी। कोई आप पर विश्वास न करे एक व्यक्ति के रूप में किसी की इससे बड़ी हार और कुछ नहीं हो सकती है। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 में पीएम नरेंद्र मोदी को टक्कर देने के लिए कई दलों ने मिलकर जो इंडिया गठबंधन बनाया था, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ही इंडिया गठबंधन के सूत्रधार थे और सभी दलों को साथ लेकर आए थे। हालांकि संयोजक न बनाए जाने पर उनकी नाराजगी की भी खबरें आई। वहीं अब जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं वैसे वैसे गठबंधन में दरारें नजर आ रही हैं। पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने गठबंधन से अलग होने का संकेत दिया, वहीं अब Nitish Kumar ने गठबंधन से अलग होकर एनडीए में शामिल होकर नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। इस खबर में इतना ही। वैसे Nitish Kumar के बार बार पाला बदलने को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर लिखें। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the public express का डिजिटल प्लेटफॉर्म।